भारत सरकार और पर्याटन मंतुराले के सोजन्ने से हो में स्टे बेड और ब्रेकफास्ट हॉस्पिटलिटी ट्रेनिंग प्रोग्राम डेडी गाउ स्टी टॉंग करश्यांग पश्चिम मंगाल में निर्धारित किया गया था ताकि अस्थानिय लोगों को प्रशिक्षन दे करके उन्हें स्वावलंबी बनाने में मदद किया जा सके ताकि वो अपने आपको आत्म नीरभर बनाते हुए समाज और देश का नाम रोशन करके अपनी पहचान का मोहताज बना रहे ऐसे में स्री जोतिर में विश्वा सहायक निदेशक परियतन मंत्राले भारत सरकार ने कहा कि एक्सपिरियंस एंक्रेडिबल जर्नी ट्रस्ट को शिटॉंग को प्लास्टिक मुक्ट गाउं भोश्टित करने की जिम्मेदारी अब लेनी चाहिए और अनुभाव परियतन को बढ़ावा देना चाहिए और इसके लिए परियतन मंत्राले भारत सरकार कोलकाता रेजी ने पूरा सहयोग करने की वचनबद्ध है परियतन मंत्राले भारत सरकार ने नीधी पोर्टल के माध्यम से ग्रामिन परियतन को बढ़ावा देने पर अधिक ध्यान दिया है परियत अपने धन्यवाद कहा साथ ही साथ आपको बता दे कि इसमें सहयोगी इस्टन हिमालेयर ट्रैबल एन टूर ऑपरेटर्स एस्टोस्येशन युवा टूरिजम क्लब ट्रैबल फॉर लाइफ देखो अपना देश एक भारत स्रेश्ट भारत के साथ साथ आई आई एस के एक्सपर्ट शिक्षक अपने विचारों को प्रकट किया है और उनका मकसद केवल और केवल हिया है कि शिटों के अस्थानिय निवाशी को पर्यटन के छेतर में कैसे अपने रोजी-्रोजगार को मजबूत करके अपने आपको स्वावलंबी बना करके देश का नाम को रोशन क इसके बारे में आप क्या कहेंगे अपना पडिचे देते हुए हमारे दर्शकों को संचीत में बताईए नमस्कार संद्याचारिया सिटोंग एको ट्रावलर्स वेल फिर सोसाइटी प्रेसिडेंट यहां पे जो ट्रेनिंग हो रहा है आज मिनिस्ट्र अप टूरिजम के और से बेड़ बिरिखफ़स्ट एंड होमस्टे अस्पिटालिटी ट्रेनिंग प्रोग्रम यह हमारे लिए फिर्स्ट टाइम सिटोंग में हो रहा है इससे पहले बहुत बार हम बाहर जाके अठेंड किये हैं लेकिन फिर्स्ट हमें आप हो रहा है तो हम लोगों को बहुत कुछ स ये ट्रेइनिंग के बजह से हम लोग क्या कर रहे हम लोग का काम यहाँ फांड खर रहे है क्योंकि गेस्ट क्या चा रहे हैं तो इसका अच्छा रिजल्ट आरा रहा है अभी आज कॉन-कॉन अधिकारी यहां पर अपस्ती थे थे वेस्ट मेंगल डिपार्टमेंट अफ टूरिजम से बहुत सारे ओफिसर्स आये हुए है, जो इन डिरेक्टर आये हुए है, बाकी इथवा का मेंबर्स और जो हमारे स्टेक होल्डर्स जो सिटॉंग में हैं, वो सब आये हुए हैं. ऐसे समय में क्या संदेश देना चाहेंगे आप समाज को? खास करके जो अभी सिटॉंग है, यह सब जो इहां पर आज आये हुए है, सभी का योगदान से यह हुआ है, तो इन फ्यूचर सस्टेनेबल टूरिजम के ऊपर काम करने के लिए या फिर जो पर्यावरन है इसको कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, यह सब के बारे में काम करने के लिए मैं सभी काहवान करना चाहूंगे, संध्याचरिया, प्रेशिडेंट सिटोंगी को ट्रावलर स्वेलफेर ससाइटे, भारत सरकार और पर्याटन मंत्राले के तरफ से, आज क्या काड़े करम यहां पर निर्धारित किया गया, इस प्रकास काल के हमारे दर्शकों को प्रिजन आज अज भारत सरकर की पर्याटन मंत्रालाइज जो पूर्वा शित्र है, यहां से अभी एक प्रोग्रम किया जा रहा है, उसका नाम है, प्रोग्रैम किया जा रहा है, होमस्टे, बेड़ेंग बिगफ़ष्ट, एंड होस्पिलिटी ट्रेनिंग, तकि यहां पे सब्सक्राइब कर सकते इसलिया कि लोगों की एवरनेस और हस्पिटालिटी दोनों इसमें है तक कैसे अस्पिटालिटी दे सकते और कैसे इसको सर्भाइब कर सकते सब्सक्राइब कर सकते इसको और ज्यादा एट्रक्शन यह उपर हो कि जो लोग सिटंग में बहुत चारी लोग आए आके यहां कर जो लुकाल प्यूपिल के जो बेटर्मेंट अब लाइब जो है उसको यह बढ़ा है ताक कि इसको अपना रुजगार मेले और एक सबसुत्रा एक अच्छा जगा इसके अपना जो कल्चार है इसके जो खाना है तो इसके प्रमोट करें यहां के जो एथिनिक पीपल है यह मेरा नाम है संजीव देव चाधरी मैं टूरिस्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर हूं और मैं बताना चाहूंगा कि आज जो ट्रेनिंग प्रोग्राम हो रहा है उसमें हम केंद्र सरकार के द्वारा जो होमस्टे और बेड़न ब्रेकफास्ट के जो गाइडलाइन्स हैं उनके बारे में हम यह जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं इनको अवगत कराएंगे कि किस तरह से वो एपलाई करेंगे और किस तरह से वो हमारे स्कीम के साथ जुड़ेंगे इसमें बहुत सारी चीजे हैं वो हम सब इनको बताएंगे सर जैसी क्या-क्या है थोड़ा सा प्रकास डालेंगे इसके जो सिंपल सी चीज है होमस्टे जो है जो ओनर्स हैं जहां रहते हैं वो अगर अपने घर से चलाएं तो उसे होमस्टे का जाता है और बैड और ब्रेकफास्ट कीम में क्या होता है कि आप किसी केर टेकर को रखके से भी आप बैड और ब्रेकफास्ट चला सकते हैं तो यह बेसिक डिफरेंस है तो इसके अलावा बहुत सारी चीजे हैं जिसके बारे में हम इनको डिटेल में बताएंगे इस तरह का कारे भार तो आप माध्यम से किया गया होगा सर उससे कुछ लगा है कि कुछ आपको केंद्र सरकार के दोरा जो निकाला गया है स्टेट का अलग है जो केंद्र सरकार के दोरा जो गाइड लाइन से उसके बारे में अवगत थोड़ा सा कम है यहां के लोगों में तो हम उन्हें बेसिक चीजें उनको बता देंगे ऐसे समय में क्या संदेज देना चाहेंगे तो विदेशों में भी उनके जो नाम और डीटेल ये सारा कुछ हमारे पोर्टल में चला जाएगा और बाहर से लोग इसे देखकर डायरेक्ट यहां बुकिंग करेंगे ठीक है स्वागत हसर आपका क्या कहना चाहेंगे आज आप जो पढयाटक के रूफ में घूमने आए हैं मेरा अगार एक्सपरियंस में बताऊं एज ट्रेविलर बहुत ही अच्छा मैं मैं उसस करता हूं यह पे क्यूंकि मैं फर्स्ट टैम नहीं मैं इससे पहले भी मैं आ चुका हू चुनते इसलिए कि यह गाव में जितना भी अगर मैं रस्ते से जा रहा हूं किसी से अगर मेरा मुलकात हो गए तो ओ मुझे नहीं जानते लेकिन ओ जो स्माइल देते है ना ओ हाट से देते यह मुझे बहुत ज़्या पसंद है दूसरा जो है इंके खनपन और नेचर तो आ आवाज कर रहे थे ना उसी से मेरा नीन टूता तो इतना अच्छा है इतना अच्छा है अगर जाओंगा मैं धेर सारे अक्सिजन लेके जाओंगा और एतना अच्छा एक्स्परेंस लेके जाता हूं कि मेरा भागदोर जिंदेगी में यह मेरा एक मेडिसीन का तरा काम करते अपर अपरिचे देते हुए हमारे कि मेरा नाम कृष्नेंदु है एज अपरेवल मैं ट्रेवल करते रहता हूं मैं खासतोर सहरो में जाता हूं मैं गुमना पसंद करता हूं तो मैं शंदे से यह डेना चाहता हूं लेकिन एक रेस्वण सिवल तूरिस्क के तरह यह इस बाता को अपना तरफ से मठ ढ़लाइए इनको आप अबसर्ब कीजिए और अपना जो खुबिया है ओ इनसे बाटिये मिल जूल के चलिए तो सब कोई एक साथ आगे बर सकते एक अंतीम सवाल आप से मुझे पता चला ऑफ-लाइन जब मैं वारतलाप किया कुछ लोगों से तो पता च तो यह मुझे काफी अच्छा लागा कि मैं भी मेरा साथ एक लीटर का पानी का बटल था मैं भी उसको डास्बिन में क्रेस करके मैं फिक दिया गहा हूं और इसे नल कमाली पानी मैं पी रहा हूं तो बैस मैं खुष हूँ स्वास्तु आपके साब में हूँ हूँ स्वागत है सर क्या कहना चाहेंगे है जो आप लोगों का टीम आया है क्या कहेंगे इस बारे में देखिए शीटांग तो एक बड़ा जगा है कि इसमें बैसिकली शीटांग वान टू थी मिला कर लगभाग साथ की उपर गाउं ही पर है आज जिस गाउं पर हम लोग है इस गाउं को चुक्त नामें डाइडी गाउं तो मैं इसको चाहता हूं कि experience incredible journey जो है अब देखिए incredible India को हम सभी जानते हैं चैसे दुनिया भर की इंडिया की बात करते हम इसके साथ जूरना चाहता है experience और ये experience क्या होता है जब भी आप किसी गाउं में आएंगे तो उस गाउं का जो उन आप जानते हैं कि B&B, Bed and Breakfast Game में अब उसमें हम यह कहना चाहते हैं कि हमारे दर्सुक को और जो इसको सुनेंगे उनको यह बुलना चाहते हैं कि आप देखिए कि जब गाउं में आएंगे आप तो गाउं की तरह रही है जैसे हमारे यहीं पर कहवत है कि जब भी आप एक गाउं में आएंगे तो पहले तो आप एक टूरिस्ट बन कराते हैं और उसके साथ साथ में अब जब निकलेंगे तो एक फैमिली की मेंबर की तरह से आप जाएए तो यह experience incredible journey का मतलब यह है कि सारे जितने यहीं पर society है सारे गाउं में अलग अलग करके हम लोगों ने society त्यार किया जिस तरह के हैंप रहा है शीटोंग एको ट्रेविलर्स विलफेर सोसाइटी उस तरह का कलिमपॉंग में भी है उस तरह का डूर्स में भी है तो यह जनजाती का जुंचा लाइफ जो लाइफ श्टाइल जो है साथ साथ में आप जिस जगह पर इसको फोटो ले रहा है आप देख रहा है कि यहीं पे इनका बाता बरन देखिए इनका पड़िया बरन देखिए कि सारे यह कार्बन फ्री है और इन्टेर कर्बन फ्री एरिया में जबी लोग आते हैं ही पे तो उनको क्या लेकर जाना चाते ऐसे तो आप बुलेंगे कि दरजिलिंग हिल्स और कलिंपॉंग हिल्स में कहीं पर भी आप जाएंगे और घने जंगलों से घिरा मूर्ती नदी के किनारे हैं यहां एसी नॉन एसी दिलक्स रूम के साथ साथ आनंग लीजिए स्वादिश्ट और हाईजिनिक ठाने का हमारे यहां जंगल सफारी के शुव्यवस्था के साथ साथ पिक एंड्रॉप सेवा भी उपलब्ध हैं आज ही आये छुटियों के कुछ दिन बिताने आयुष जंगल रिसोर्ट गोरुमारा बंगलों के नजदीक निया मूर्ती नदी लाटा गुडी